एक चीज़ का प्रॉमिस करो कि ये क्वेश्चन मेरे साथ बहुत अच्छे से डील करोगे। बेटा लैंग्वेज का खेल है यहाँ पे, ऑप्शंस पे तो बहुत बाद में आना पड़ता है। कह रहा लेट, मान लो कि पी ना बी आ, लेट पी ना एक Prime number है, ओके यार। By the way prime numbers वो नंबर जो सिर्फ, मतलब जिनका attitude like a prime minister, जो सिर्फ अपने नंबर, सिर्फ अपनी टेबल में आते हो, जैसे टू। पता है इनके फैक्टर क्या होते हैं? एक तो टू तो होना ही होना है इसका factor itself and one also, मतलब टू टू की टेबल में आता है और वन की टेबल में तो खैर सभी आते हैं। बेटा फाइव का फैक्टर क्या होगा सर? फाइव और वन। तो P stand for prime factor, prime number, जिसके फैक्टर करूंगा पी और वन होगा। क्यों? टू का क्या होता है? टू और वन। थ्री का क्या होता है sir? Three itself and one also. पर फोर नहीं बन पाया कभी Prime number, क्योंकि ये टू की टेबल में भी आ गया, फोर की टेबल में भी आ गया, दो से ज़्यादा फैक्टर हो गए तो Prime number का दर्जा नहीं मिलेगा। पहले इन्होंने बताया पी क्या होता है। द quadratic इक्वेशन हैविंग, वो quadratic इक्वेशन जिसके पास है इट्स रूट्स में, मतलब दोनों रूट्स आ गए, इट्स रूट्स एज, देखो इसके रूट्स कैसे आएंगे quadratic इक्वेशन के, एज फैक्टर्स ऑफ पी, कोई मतलब पी के फैक्टर है, कौन सी ऐसी इक्वेशन है जिसमें उसके जो रूट्स है ना वो पी के फैक्टर होते हैं। सर समझ तो देखो अभी भी नहीं आया है भाई। ये कह रहा है कि पी के फैक्टर मतलब पी और वन, पहले तो ये ध्यान रखो, पी के फैक्टर मतलब पी और वन, ठीक है ना, ये बिल्कुल इसकी तरह है। कह रहा कोई ऐसी quadratic इक्वेशन बनाओ जिसके फैक्टर पी के फैक्टर करता हूं ना उसी के बराबर है। हैविंग इट्स रूट्स, जो इसके रूट्स आएंगे वो फैक्टर बन जाएंगे पी के। पी के फैक्टर मतलब पी और वन। देखो रूट्स कैसे आएंगे, रूट्स ऐसे ही तो आते हैं कि x की वैल्यू p और x की वैल्यू वन। तो देखो एक सेकेंड, मैं अगर सम ऑफ ज़ीरो निकालने लग जाऊं इसके, सम ऑफ ज़ीरो ये आएगा, अच्छा प्रोडक्ट ऑफ ज़ीरो क्या आएगा sir? Product of zero P आएगा, ठीक है। तो एक इक्वेशन बना के देखते हैं, माइनस यहाँ आता है सम ऑफ जीरोस, एक फॉर्मूले में आता है ना यहाँ सम ऑफ ज़ीरो, फिर एक्स, फिर प्लस प्रोडक्ट ऑफ ज़ीरो। तो कुछ इस तरह से फॉर्म कर लेना आप लोग। आई थिंक इसे कॉमन मत करो, इतना ही रहने दो। इक्वेशन चेक करते हैं कोई ऐसी देरी है या नहीं। हाँ तो इतनी फॉर्म में दे रखा है बी ऑप्शन, तो यार बी होना चाहिए फिर।
तो एक बार थोड़ा सा समराइज कराऊं। Quadratic इक्वेशन हैविंग जिसके ना roots, roots मतलब उसकी x की वैल्यू वो होती है जो prime number के फैक्टर होते हैं। Prime number के फैक्टर एक तो p होता है, मतलब prime number खुद होता है, और एक वन होता है, तो दोनों को x के इक्वल रख दो, सम ऑफ जीरो निकाल दो, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस निकाल दो, इक्वेशन बना दो, ठीक है। इन मुद्दे वाली बात यह है जो तुम्हें एग्जाम में याद रखनी है, quadratic इक्वेशन हैविंग जिसके जो roots है ना, मतलब जो x की वैल्यू है एज, वो किसके बराबर है, factors of p, p के फैक्टर कर लो, p का फैक्टर ट्री बना दो, p और वन वो उसके roots हैं, p और वन क्या है उसके roots हैं, मतलब अल्फा और बीटा है, तो सम ऑफ जीरो हिट करो एंड प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, फिर आंसर तुम्हारे पास होगा।